आकाश्वणी मध्यप्रदेश से प्रस्तुत हैं प्रादिशिक समाचार नमस्कार समाचारों के साथ मैं रतनेश सोनी उपमक्षिमंती राजनी शुकल ने आज भुपाल के जैप्रकाश चेके साले परहसर में पोलियो ड्रॉप पिलाकर प्रदेश में रास्ट्री पल्स पोलियो अभ्यान का शुभरम किया उन्होंने प्रदेश के समस्त नागरिकों अभी भावकों से अपील किये कि अपने नौनेहालों की सुरक्षा में कोई चूक न होने दें प्रदेश में शुरू हो रहे रास्ट्री पल्स पोलियो अभ्यान में शूने से पाच वर्ष आयू के बच्चों को नजदी की पोलियो बूत में जाकर दो बूंद जिंदगी की अवश्प दिलाएं उपु मिख्यमंती ने कहा कि 25 जून से दस्तक अभियान शुरू किया जा रहा है अभियान में घर घर जाकर स्वास्त विभाग का अमला घर घर जाकर दस्तक देगा अभियान में बच्चों की वैक्सिनेशन के साथ साथ अन्य जाज़ भी की जाएगी इस बार प्रदेश में लगभग एक करोड ग्यरा लाख बच्चों को पोलियों की दवा पिलाने के लिए लक्षित किया गया है अभियान के दूसरे एवं तीसरे दिन 27,271 टीमों दौरा एक करोड 28 लाग घरों का भर्मन कर बच्चों को पोलियों की खुराक दी जाएगी सतना जिले में बच्चों को पोलियों निरोधी दवा पिलाई जा रही है सतना जिला अस्पताल सतना में राज्जमांति श्रिमती पृतिमा बागरी ने दो बूंद दवा पिला कर अभियान का शुभारम किया खनवा में सांसत ज्यानिश पर पाटिल वा पंधाना विधायक श्रिमती राज्वारवारी ने बच्चों को पोलियों की दो बूंद दवा पिलाई गुणा में जिलचर के साले में विधायक पनना लाल शाक्ग्य ने अभियान का आरंब किया शिवपुरी जिले में आज से पल्स पोलियो अभ्यान की शुरुबात हुई वधायक देवनर जैन नगर पाले का द्दक्ष गायतरी शर्मा ने हवाई पट्टी स्थित संजीवनी क्लिनिक पर पहुँचकर इस अभ्यान के तहत बच्चों को पोलियों से बचाओ की दवा पिलाई नर्मदापुरम जिले में एक लाख 51,309 बच्चों को पोलियों की दवा पिलाने का लक्ष रखा गया है मद्रप्रदेश लोगसेवा आयोक की राज्य सेवा एम राज्य वन सेवा की प्रारंबिक परिक्षा 2024 का आज आयोजन किया जा रहा है परिक्षा का पहला सतर दस से बारहा बजे तक हुआ और दोपहर दो बच का पंदा मिनिट से चार बच का पंदा मिनिट तक दूसर सतर होगा आयोक के अनुसार 110 पदों के लिए कुल 1.8 तीन लाख उमीदवार परिक्षा में हिस्सा ले रहे है सतरा जिले में लोकसेवा आयोक की प्रार shave परिक्षक के लिए जिले में नो के इंदर बनाए Whitney आयोक दोरह निग्रानी के लिए सेवा निवरित आय एस किश्ट महॉन गोतम को रीवा संभाग का संभाग ये परीविख्षक में उतकिया गया है जिला गुना में परिक्षा का संभागी परिविक्षक सेवा निवरित आईएस शीखर वर्मा ने इन्रेक्षन किया जिले की छे परिक्षा के इंदों पर परिक्षा हो रही है नर्मादापुरम जिले में साथ परिक्षा के इंदों बनाएगा है परिक्षा के संचालन के लिए सभी परिक्षा के इंद्रों में आधिकारियों के निक्ति की गई है प्रधान मंत्री नरेद मोधी ने प्रिक्षात पिचारक और शिक्षाविद दॉक्टर शामा परसाद मोखरजी को उनके शहीदी दिवस पर शद्धान जली दी सोचल मेडिया पोस्ट में श्री मोधी ने कहा कि डॉक्टर मोखरजी ने अपना जीवन भारत माता की सेवा में समर्पित कर दिया था उन्होंने ये भी कहा कि डॉक्टर मोखरजी का उजवान व्यक्तित देश की हर पीड़ी को प्रेडित करता रहेगा मुख्यमंत्री मौहन यादव ने भी डॉक्टर मुखर जी को उनके शहिदी दिवस पर शद्धा जली दी है अठारवी लोकसबा का पहला सत्र कल से शुरू हो रहा है सत्र के दौरा नव दिर्वाजिस सांसदों को शपत दिलाई जाएगी वरिष्ट भाजपा सांसद ब्रत हरी महताब लोकसबा की नए सांसद को शपत दिलाएंगे श्री महताब को अस्थाई अध्यक्ष बनाया गया है नए लोकसबा अध्यक्ष का चुनाव इस महीने की 26 तारीख को होगा अगले दिन 27 जून को लोकसबा और राजसबा की सहयूंत से सत्र में राजपती द्रोपती मुर्मू का भी भाशन होगा संसद सत्र अगले महीने की तीन तारीख तक चलेगा ICC 2020 विश्व कप क्रिकेट में आज सुभा जमाइका के किंग्स टाउन में सुपर आठ मुकाबले में आफगानिस्तान ने एक रुवंच एक मैच में ऐस्टेलिया को 21 सनों से हरा दिया 149 सनों के लक्ष के जवाब में उस्टेलिया उन्नीस ओवर और दो गेंद में 127 रह नहीं बना सकी अफगानिस्तान के ओल रौंडर गुलब वदीन नायब ने चार विकेट लिया और उन्हें प्लेयर आफ दो मैच चुना गया अब कुछ समाचार संशिप में आगर मालवा कलेक्टर ने विध्याले से अनुपस्तित रहने पर ग्राम टाबड़िया के एक शिक्षक को निलंबित कर दिया वहीं चार शिक्षकों को दो दो दिवस का वेतन काटने का अधिश दिये सतना जिले में किसानों दोरा खरीफ सीजन के लिए बोनी की तैयारियां शुरू कर दी कर्शिप विभाग दोरा किसानों से अपील की गई है कि डिये पी के स्थान पर एन पी के खाथ बहतर विकल्ब है इसी के साथ ये समाचा बोले निसमाप्त हुआ नमस्कार आपे बोले शुर वाल और पोले आपको मुडब टिया। और लिए लो और अगये से अपीर खादू